आज से कुछ महीनों पहले हमने एक प्लेलिस स्टार्ट करें थी Frontend Best Practices जिसमें हम बताते हैं आपको कैसे Production Ready Frontend के लिए Code लिखना चाहिए इस प्लेलिस का में नेम यही था कि आपको Code लिखना आना साहिए कैसे अच्छा Code लिखते है आपको एक जोप में Production Ready Code लिखना आना चाहिए अगर आप फ्रेश हो तब भी आपको पता होना चाहिए कि Production Ready Code कैसे लिखते है आज की वीडियो इस प्लेलिस का लास्ट वीडियो होने वाली है इस सीजन की लास्ट वाली है हम यह आ चुके अपने Computer Screen पे अब समझते है एक Code के मदद से तो मैं इसको थोड़ा Zoom In कर देता हूँ लास्ट टाइम कमेंट आये था कि आपको Code नहीं लिखता है तो मैंने काफी Zoom In कर दिया है अब साहिद आपको Code धिक पाए तो मैं कोड पर Zoom In कर देता हूँ सिंपल एप्लिकेशन है सिंपल से समझेंगे सिंपल ही समझमाएगा तो हम वापी जाते है Code के अंदर आज हमें बात करना है REM, EM और PX के बारे में मैं चाता हूँ Index दो CSS में अगर आप इनकी बात करने वाले हैं तो CSS की बात करने वाले है Simple Code है देखिए हर एक Card के लिए मैंने Card Class Name दी है और Card Class Name के अंदर मैंने विर्च दी है 200 Pixel 100 Pixel 10 Pixel 20 Pixel कुछ नहीं है माल लेते हैं मेरे को यह UI चाहिए था ठीक है कोई दिक्कत नहीं इसके अंदर अब मैं बताता हूँ दिक्कत कहां पाती है जब भी हम Web Application मनाते है मैंने पिछली वीडियो में ही बताया था जो Web Accessibility की वीडियो थी कि हम खुद को देखके नहीं मनाते है हम पुरी दुनिया के लिए बनाते है और पूरी दुनिया में काफी तरह के लोग आते है तो सब के लिए बनाने के लिए हम करते Accessibility Accessibility के लिए यहां पर पॉइंट आता है REM और EM का अब समझते है REM EM करते क्या है REM यह कहता है कि आप मेरे को जो भी वेल्यू दोगे ना माल लेते हैं आपने 1REM दिया है तो मैं उसको मैप करा दूँगा HTML के फोन साइज से simple सो माल लेते हैं आपके HTML का फोन साइज अगर 10 पिक्सल हुआ तो 1REM की वेल्यू हमारी हो जाएगी 10 पिक्सल simple अब समझते हैं कि HTML की वेल्यू कितनी होती है अगर आप नौर्मल ब्राउजर यूज़ कर रहो जिसमें फोन साइज आपका नौर्मल है मतलब आपने कोई छेर्चार्ट नहीं करी है फोन साइज के साथ सो महाँ पर 1REM की वेल्यू आपकी हो जाती है 16 पिक्सल आपने 16 पिक्सल किया ठीक है तो अगर आप 1REM डालोगे तो उसका पतलब होगा 16 पिक्सल ठीक है अब समझते हैं कि आपको कब REM यूज़ करना चाहिए यहां पर मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ ठीक है मैं एक्सेशिबिलिटी की बात बोली थी यहां पर देखिए यहां पर टेक्स बहुत छोटा दिख रहा है अब माल लेते हैं कि अगर मैंने विर्थ इसकी इतनी नहीं की होती अब मैं वापी जाता हूँ 100 पिक्सल की जगे मैं तो यहां देखिए सब्सक्राइए युओ आई हमारा ब्रेक कर गया मैं क्या चाता था पहले नीमें two का M bara автом कर से ले उन्हं rul आइए का कर लेते शाओ वापिए मैंने इसका मिर्यूंत कर लेते हैं ओगर मैंने फीर्व म कर दिया है वापिए को ओड में जाता हूं को हटा देता हूं और विर्थ को फिर से 200 पिक्सल कर लेता हूं ठीक है अब हमारा description टाइटल दिखने लगा अब हमें responsive ने चाहिए ठीक है अगर मैं user font size बढ़ाए या ना बढ़ाए कैसे भी हो हमें UI एक जैसा दिखाना है ठीक है अब मैंने क्या किया है pixels की जगे REM यूज कर लिया है मैंने height की जगे height में भी pixels की जगे REM यूज कर लिया है margin के लिए अभी के लिए 10 pixels रखा है padding के लिए 1.25 REM रख लिया है अब जाता हूं वापी स्कोर में तो अब मैं वापी साता हूं website पर यह देखिए title description card तीनों तीनों हमारे बड़े हो गए ऐसा क्यों सो basically क्या हुआ है browser में जब भी आप font size चेंज करते हो ना वह आपकी pixels value change कर देता है जो HTML का font size होता है उसकी सो मान लेते हैं अगर पहले हमारा html का font size 16 pixel था और 16 pixel font size था html का और वह हमारी one rm value होती है अब वह हो जाएगा 24 या फिल 25 जो भी इसने define किया है तो इसलिए उसकी width भी बढ़ गई card की सिर्फ text की नहीं card की width भी बढ़ गई अब समझ वाया है आपको हमें rm क्यों use करना चाहिए ठीक है अब हम समझते है कि rm हमने यहां तो use कर लिया बढ़ क्या हमेशा rm use करना चाहिए नहीं बिल्कुल नहीं क्यों नहीं करना चाहिए अब मैं नए example देता हूं आपको यहां पर देखिए एक image है अब माल लेते है आपने कोई ऐसी website बनाई है जिसमें आप image की sizes दिखाते हो ठीक है माल लेता आपकी photography की website है आप महाँ पर दिखाना चाहते हो कि मेरे को 500 width और 300 height के साथ ऐसी image दिखेगी ठीक है अब उस case में अगर आप REM यूज़ करोगे width, height चेंज हो जाएगी as per font size तो वहाँ वह आपको नहीं चाहिए आपको एक fix size चाहिए आपको पिक्सल्स का तब आप pixels यूज़ कर सकते हो ठीक है समझ मार यह बात मतलब specific case होते है अगर आपको चाहिए कि अभी भी margin उत रही है जिता पहले था मैंने REM यूज़ नहीं किया क्योंकि मैं चाहिए gap हमेशा same रहे जब भी आपको चाहिए fixed, कुछ भी fixed, margin, height, anything तो उसके लिए आपको यूज़ करना होगा पिक्सल्स, REM और पिक्सल्स के बाद आता है EM, so EM basically क्या कहता है, EM यह कहता है कि कि आप अगर 1 EM करोगे, तो मैं HTML का phone size नहीं देखूँगा, मैं अपने parent का phone size देखूँगा, so उसके लिए मैंने एक example लिया है, यहाँ पर image है, 500 x 300, ठीक है, वहाँ पर एक caption मी डाला है, यह caption है, basic caption, girl with camera, so यहाँ पर मैंने क्या किया है, अगर मैं code में चाहता हूँ, width और height लिख रखिये, 500 pixel, 300 pixel, अब मैं चाहता हूँ, यह change हो, ठीक है, font size के recording, तो मैं इसको हटा देता हूँ, मैं वापिस से उसको ला रहा हूँ, वो मैंने उनकलती से delete कर दिया था, so मैं basically मिले कॉन कमेंटी करना था, figure का font size 10 pixel है, okay, image की width 31.25 RM है, height 18.75 RM है, RM नी, sorry, RM है, यहाँ प parent को है, figure, तो यह, अगर हम मैंने EM यहाँ पे define किया है, IMG में, अभी मैंने EM define किया है, तो इपने parent का font size देखेगा, अब figure, अब यह भी अपने parent का देखेगा, तो माल लेते हैं, अगर मैं हाँ पे font size change कर देता हूँ, 10 से मैं कर देता हूँ, 20, ठीक है, पहले देखते हैं, अ उसके child की भी हमारी styling change हो, तो उस case में हम EM यूज करते हैं, यह बात हो कही REM, PX और EM की क्या-क्या होते है, simple definition हमने जान ली, अब बात करते हैं, इसको real project में हम कहां यूज करते हैं, ठीक है, तो general सी है, आपको overview दे देता हूँ, कहां-कहां आपको कैसे यूज करना है, तो जह आपको REM यूज करना होगा, जहां भी आपको यूज करना है, please use REM, क्योंकि mostly हमें website अपने responsive बनानी होते है, accessibility के लिए, accessible होनी चाहिए, हमारी सारी website, तो हमेशा यूज करना है, REM, REM के बाद क्या आता है, हमाई पास आता है, PX, PX में बहुंगा, आप तब यूज कर सकते हो, आपको margin देना है, उस cases में आप यहाँ पे PX यूज कर सकते हो, आप चाहते हो कि याप gap similar रहे, हमेशा इसे change ना हो, font size के recording, तो उन cases में आप PX यूज कर सकते हो, हाला कि margin के case में भी REM यूज करते हैं, मैं भी REM यूज करता हूँ, वो depend करता है अपने use case के साब से, तो जब आपको use करना है, देखिए सबसे पहले तो PX को भूल जाइए, हमेशा पहले use करिए REM, फिर सोचिए, कि क्या मेरे को fixed weight चाहिए, क्या मेरे को fixed height चाहिए, तब आप PX यूज करिए, ठीक है, last में आता है EM, ये generally कभी use नहीं होगा, वो बहुती rare case होगे, जब आप EM यूज कर ये वो मैंने आपको दिखा दिया है, responsiveness REM से आती है, PX से एक fixed element की विर्थ आती है, या फिर height आती है, basically styling आती है, fixed styling आती है, वो हमें नहीं चाहिए, हमें हमेशा REM चाहिए, इसलिए हमेशा use करिए REM, then use करिए PX और EM को तो आप भूली जाहिए, उम्मीद करता हो, आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी, basically एक playlist है, जिसमें हम बताते है, कैसा आपको production ready code लिखना चाहिए, front end के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा, notification bell icon दबा दीजेगा, जिससे अगली बर जब ये playlist आए, आपको एक notification आजाए, झाल